हेलो प्रेंग्स कैसे आप दोस्तों आज आप ऐसे एक टॉपिक के बाड़े में डिसकस करने बाले हैं जिसको सुनके हमारा जाज़ता दर्शक या तो स्कीप कर देगा या फिर एक डिसलाइक जरूर कर देंगे लेकिन मेरा एक रिक्वेस्ट आप लोगे पास है प्लीज प्ल दुनिया के सबसे बड़ा सबसे लंबा पेर के बारे में जी हाँ आज हम ऐसे एक कूल बट इंपर्टन टॉपिक पर बात करने वाले हैं पेर हमारे नेचर का एक सबसे इंपर्टन फैक्टर है पेर के आलाबा हमारा कोई बजूद नहीं है हम लोग छोटे से पढ़ते आ र लार्जेस्ट्री अड़े यार नेटवर्क कहा भाग गया ये रमेश वो फॉटो पेस्ट कर जड़ा जो मैंने तुझे दिया था अब्बे वो तो तू बार बे ठ्यास क्ता एं वीडियो लंबा हो राए यार जल्दीपेश करना जी हमको क्या मिलेगा अब्बे तेरे लिए और एक फाइब स्टार लेकरा हूँ गाँ यार मुह मत खेला यार बिलेगा ना ? क्या ? पाइब स्टार अरे हाई यार जल्दी वीडियो खदम करेंगे और जाएंगे चल यार अभी पेश कर अभे देखो अभे कितना बास आ रहे हैं यार तेरा पॉटी दिखाने कौन बोला है यार वो पेर का फोटो दिखाना उम सौरी ये लो अभे ये मूतने बाला पेर मत दिखा मुझे पता है तू इधर जाके रोज मूतना है वो खंबा सौरी वो लंबा बाला पेर का फोटो जो दिया थे तुझे वो दिखा यार अभी सेही दे यार वीडियो बड़ा हो रहा है दरसक भाग जाएगा पाइश्टर मिलेगा ना अब बेच्चू एले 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 अभी दिखा यार ये सही हुआ अभी तुम बगबग बगबग करो हम आते येस फ्रेंड्स अभी जो आप स्कीन पे देख रही है ये है दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे लंबा पेर जिसका नाम है जेनरेल शार्मान ये पेर है जायन्ट फोरेस्ट अप सिकोईया में पुरा नाम है जायन्ट फोरेस्ट अप सिकोईया नाशनल पार्क जो की यूएस स्टेट का कैलिफोनिया में है ये पेर का साइन्टिफिक नाम है सिक्वेंडेंड्राम जियान्टियम ये पेर का नाम जेननेल शार्मान रखा गया 1879 में अमेरिकन सिविल वर के बाद लेकिन 1931 में इसको दुया का सबसे बड़ा पेर के हिसाब से माना गया ये पेर इतना बड़ा है कि आप इसका भॉल्यूम सुनके चोग जाओगे जायन्ट शार्मान का भॉल्यूम है 1487 क्यूविक मीटर मतलब की 52,513 क्यूविक फीट इसका हाइड जो है मतलब इसका लंबाई जो है वो है 83.8 मीटर मतलब 275 फीट इसका डायमेटर जो है मतलब चोड़ाई जो है वो है 7.7 मीटर मतलब 25 फीट इतना लंबा पेर हमारे इंडिया में बड़ा बड़ा बिन्लिंग भी इतना उचा नहीं होता है सबसे खास बात जो है इसका एज सुनके आप हैरान रह जाओगे क्योंकि यह है दुनिया का सबसे पूराना पेर इसका एज जो है वो है 2300 हाँ दोस्तों 2300 से लेके 2700 यार्स तक हो सकता है अनुमान लगाएगा है एक्चुली यह पेर का रिंग टेस्ट और कार्बोन टेस्ट के बाद पता चलाए और इसका एस्टिमेट मास मतलब इसका ओट जो है वो है दो हाजार एकसो पाच टॉन आप इतना डेटा सुन के समझ गए होंगे कि यह कितना बड़ा पेर है इस पेर का फोटो लेन पाना तो नामुम्किन सा बात है पूरा पेर का फोटो ले पाना तो हमारे पास सिर्फ नीचे का ही फोटो है उपर का चली उपर का फोटो है नहीं क्योंकि इतना उपर जाके फॉटो किचना पॉसिबल है नहीं लेकिन धाय हजार साल पूराना एक पेर का 2006 साल बहुत बूरा पिता बटा 2006 साल में इसका सबसे बड़ा शाका जो है वो 30 मीटर का था जो कि नीचे गीर गया जिसका कारण दोस्तों एक ही हो सकता है आज समझ गए होंगे कि जी इसका कारण है पॉलियोशन पॉलियोशन और पॉलियोशन के कारण इतना ओट फूल जो ब्रांच लगवक 98 फीट का ये ब्रांच पॉलियोशन के बज़े से बहुत उइक हो गया और बहुत ओट के बज़े स यह नीचे गिर गिया, जो कि एल शेफ का था, लेकिन दोस्तो सबसे मज़े के बात ये है, कि ये अब भी देर हजार साल जी सकता है, मतलब अनुमान लगा जा रहा है कि ये अब भी देर हजार साल जीएगा, मतलब लगभग सारे दिन हजार साल से चार हजार साल तक ये जिन्दर आए सकता है और और भी बड़ा और लंबा हो सकता है लेकिन दोस्तों ये सबसे बड़ा पेर है आज के टाइम में लेकिन इन पास्ट मतलब पहले ये सबसे बड़ा पेर नहीं हुआ करता था हाँ दोस्तों पहले ये सबसे बड़ा पेर नहीं हुआ करता था इससे पहले 1940 तक दुनिया का सबसे लार्जेस्ट जी हुआ करता था जो कि एक कोस्ट रेड उट था ये पेर भी कैलिफोर्निया में था और इसका और ये जो पेर है दोस्तों ये जेनरेल शार्मान से 15 से 25 परसंट तक लॉंगर था पतलब 15 से 25 परसंट तक ज्यादा पड़ा था लेकिन दोस्तों दोस्तों बूरी बात ये है कि इस पेर को काड दिया गया हां इस पेर को अंत में काड दिया गया जो कि दुनिया का सबसे लंबा पेर हुआ करता था और आज के टाइम में शायद उससे भी बड़ा लंबा उससे भी बादा लेकिन जने छूरिए दोस्च दोस्ट गुष्ट गुष्ट करना था थोरा थूरा मन का बात है प्लीज आज जाम आप लोगों से कुछ नहीं मांगा ना सस्काइब मांगा ना लाइक मांगा आप से एक छोटा सा रिक्ष्ट है प्लीज अब अगर कई भी इधर भी मोका मिला पेर लगाने तो जरू लगाएं अपने लिए नहीं आप एक आदमी को जिन्दा रहने के लिए सारे साथ सो से ज्यादा पेर जिन्दा रहना चाहिए मिडियम पेर एक हिसावे एक डिसाच में पाया गया है मैंने साच किया तो मैंने देखाया सका एक आदमी को जिन्दा रहने के लिए खाना पीना ऑक्सिजन हो कुछ भी हो मिडियम सा निहाज को सारी सासो पेर से ज्यादा पेर चाहिए तो दोस्तों वोस्तों हम लोग दो शायद हम लोग सी इन्सक चिंदी को में कभी एक सूल बहुत नहीं लगाया ठीक है मैने खूद भी नहीं लगाया ठीक है तो तो ऐसा भी नहीं होता है क्योंकि आप एक पेर काट होगे तो बढ़ा है अब दूस्तर एक छोटा पेर लगा होगे तो हमारे बाते बाते बारें को उतना बहुत एफेक्ट करेगा उसके लिए आप समझ पारे हो सायद क्या बोला चाहरा हूं तो दोस्तों मैंने आज आपसे क ब्राइडिंग नहीं है कुछ नहीं है अंदर से आ रहा है अंदर से बोला हूं प्लीज अगर कई भी कभी भी मौका में तो पेर जरून लगाई है आपसे छोटा सा बिल दी है और आपको अगर लगता है कि हां सब कुछ पेर लगाना चाहिए तो प्लीज इस वीडियो को श जब छोटा था तब बहुत सारा भूप में पढ़ता था कि लिल लगाना चाहिए बहुत सारा एक्टिविटीज देख रहता है आजकल यह एक्टिविटीज बहुत कम हो गया आप देख कितना सार वीडियो आता है कितना कुछ आता है लेकिन यह सब के बार में कुछ नहीं ड्याता है इंसान को जगाए है कि यह सब किया होता है Co o kakyan Di ini hrl हेाँ, शजक के तक वीटी का मिश्च की हो आपका मैं लोग होता है, तक वस भी समूद अब में जैसे इस पीजिका वीडियों, प्र Wentam याच अब ऑप ऐसं सोच आ गए, या तक आफ आतर निया जितीक है। मेरा इमेज को गाड़ा हो सकता है लेकिन आजका आजकाल वो इमेज का वो यूटूब में ज्यादा फेमास होता है इंसान रोस्टिंग वीडियो करके डी अगर कोई पेर लगाने का मुका मिले आपको तो जरूर लगाई और पिर बख्रसे मैं तो इधर अभी पी पेर लगाने का अभी मैं पेर का नर ऑगि Torah में पेर लिघा सिर्कायर मेरे फेडे ही कमी पेर occurred पेर के लिए खड़ाब लगता है इसलिए मैंने सुचा कि चलो इस के लिए इस ट्रॉपिक के उपर एक वीडियो बनाऊ तो उस ट्रॉपिक के उपर वीडियो नहीं बना सकता हूं मैं दूसरा बनाऊंगा पुड़ा जानकरी लेके मैंने आज देखा यह मैंने सुचा कि यह मुझे पता है यह इसके बारे में एक वीडियो बना दू तो मैंने बनाया तो वीडियो बहुत लंबा हो गया शायद ठीक आप लोग अच्छा नहीं लग रहा होगा मैंसे बख रहा केनल को सस्काइब करें यह ना करें लेकीन प deberаться लगां यह थो आप नहीं लगा सकते हैं प्लीज दोस्तों प्लीज प्लीज पिर मत घाटी है थंक्यों गूडवाई